तो जहिंद दोस्तो स्वागत है आप सभी लोगों का रोहित मांत्रा में तो डियर इस्टुड़ंट कैसे वो तोड जबा दस्त होंगे तो डियर इस्टुड़ंट आज के सिवरे में हम लोग कलास 30 के गढ़ित के सभी महत पूल प्रेस्षण दोजा 24 बोड पेपर के लिए हल करने वाले हैं जो कि आपके बोड पेपर में 100% दोस्तों इस तरह का क्यूशन बनता है क्योंकि देर देखिए जो आपके बोड पेपर में क्यूशन आते हैं वो आपके ज़लतर जो होते हैं रिपेड़र रहते हैं यहां तो जो कुस्टिन रहते हैं वो आपके वैसे ही रहेंचे सिर्फ आपको आपको चेंज हैं वहाद को पेला की कियोंगा है बठाने वालahu नहुम बंडरे दांए वाला पढ़के जाना है देखिए आकड़ो 2 12 5 15 15 7 4 की मदिका ग्याद किजिए यह आपको मदिका ग्याद करने के लिए बोल रहा है यह आपका संख्याके की चैप्टर से लिया गया सवाल है तो दिखिए इसको कैसे लगाएंगे आप लोग इसमें आपको फर्मुला याद रगना इसे समांतर माद निकलना हो गया, माद हो गया, बिचलन हो गया, माद दिखा हो गया, इस सब आपको निकलना आता रहना चाहिए, तभी आप इसमें से 8 से 10 नमबर मेथ में आप लोग गेन कर सकते हैं, देखिए, आप पहले आपको संख्या दिया गया, तो आप इसको पहले आ है तो 2 लिग दे दो से बड़ी संख्य इसमें क्या果 चार तर चार लिख देंगे आप चार से बड़ी संख्य इसमें पांच है तो पांच लिख दिन के बाद दिख्याए इसमें आपको दीक रह चांक। प्र जाएगा इसमें आप Zum 12 हो गया है अब 12 का बाद देखे इस्ट यहां पर हो जाएगा 15 अब इसको आप लोग कल्कुलेट करें यानि गिनी है इसको इसको आप लो गिनी यह देखे एक दो तीन चार पांच छह सात इकाट यानि इसकी जो है आठ यह आपका संप्शंख्या आठ क्या आपका यह आप का आयन का मान निकल गया इस तरह अब देखिए आपको इसमसंख्या आप क्लिए फर्मूला क्या लगा लेंगे अब अब देखिए वर्मूला क्या होता हृतो हम अनृइजました का माधिका का Х Всем डियरसंड आपका मदी का ब्राबर हो जाएगा यए न बटे टू ब्रेक्ड में क्या कर देंगेगे वेपन का मान इस पत्का मान यह फार्मूला डियरसंड आप लोग याद रखेगा पलस लगाएगा फिर यह पलस उसके बाद देखे दो पलस one फिर ब्रेकेंट में रहे हैं वे पत्का मान पत्का मान अब बटा में क्या लगा देंगे बटा में दो लगा देंगे यह आपको हो गए सूत्र हमको यहन का मान मालूम है यहन का मान कितना है आठ है अगर आपको यहां पर संग गिनने पर आगर आपको संग्या तभी आप इस फर्मुले का उप्यो हो जागा आठ बटे दो प्लस वन वे पत्का मान बटा में दो लगा दीजिएगा इतना हो गया अब देखिए आप लोग इसको काट गए दो चोग आठ हो जागा यह नहीं हो जागा चार में पत्का मान चार में पत्का मान हो गया पलस लगाएगा अब देखिए आठ एक नौ देखिए अब इसको भी कार देंगे हम लोग दो चोग आठ चार एक पांच यानि कि पांच में पत्का मान हो गया पत्का मान बटा में दो रख दीजिएगा अब देखिए अब बोल 4-4 अब लिक दिएंगे 5 पलस परस करसेंट लगा दिएगा अब देखिए यह पंच में पत्त का मान तो पांत पत्त कुं सा इसमें से एक दो तीन 45-बह आप लगा दिएगा साथ योगा निकाल तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा इस सवाल को क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किया है आप लोगों को चलिए एक किश्टन और लगाते हैं हम लोग संख्याओं 2 3 4 6 7 11 9 15 16 और 20 की माधिका होगी तो आप इस सवालों कैसे लगाएंगे चलिए देखिए बहुत साइजी है उसी तरह लगेगा पहले हम लोग इसको आरोही करम में लिख लेंगे बारते हुए करम में देखिए पहले दो है छोड़ी संख्या दो फिर तीन उसके ब नो के बाद देखिए नो से बड़ी संख्या 11 है तो आप लोगी 11 लिख लीजएगा अब 11 से बड़ी संख्या आपका है इसमें 15 तो 15 लिख लीज जेगा उसके बास 16 है उसके बास 20 है हम को ग्यात क्या करना मात दिका जिसको में गिन्तिक कर लिजिए आप लोग 11 दो 13 चार हमारा सूत्र हो जाएगा फर्मूला कौन सा है माधिका बराबर माधिका बराबर हो जाएगा आपका यहन बटा टूएं पद का मान मान पलस उसका बज़ेगा यहन बटा डो प्लस वन वें पद का मान मान बटा में कितना कर देगा आप लोग दो कर दीजेगा अब देखिए यहन का मान रखे दीजिए दस बटा दो उसKE बास कि मैं पत का मान मैं पत का मान हो जाएगा डियर स्ट्वर्मट इसका पलस हो जाएगा यहाँ पे भी रख देंगे दस बटा 1 2 प्लस 1 आप दिखिए मैं पत का मान मैं पत का मान हो जाएगा बटा में करदेंगे किना गया है यहांप पाँंच आ गया इसको आगर कर देंगे O यहां पर हो जाएगा आपका इसको कार देंगे दोस्ते यह भी पांच जागा यानि देखें पांच में पद का मान पांच में पद का मान पलस पांच एक छेवेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश 4 5 सात् हो जाएगा, पलस कर दजिएगा चाथ हों चायाईगा नव को जाए'll tenía, उसके बाद देख'े दो हो जाएगा अबुशन कितना होता है, शोला होता है कितना होता जाएगा, छा में अइस तरह टेलिभा आप लगा सकते हैं तो चलिए आप लोगों ने लगबर संसंख्या की दो सवाल लगा लिए आप लोग समझ गयोंगे इसी तरह लगा गया एक एक सवाल लगाएंगे विसंद संख्या का तो डियर इस्ट्रण आपका अगला किस्ट्ण है देखिए संख्याओं दो तीन चार पांच छे आठ नो की माद्धिका ग्याद कीजिए इसको गिन ये देखिए आप इसको कैसे लगाएंगे दियर इस्ट्रण बहुत इस्ट्रण है एक दो तीन चार पांच छे साथ यानिकर आपका यहन कमान दिया हो साथ दिया गया है तो यहां पर देखिए जो साथ आपका क्या है विसंद संख्या है क्या है विसंद संख्या है इसके लिए फर्मूला क्या हो जाएगा यहन प्लस वन बटा में टू अब यही आपका फॉर्मूला है वेंपत कमान हो जाएगा अब देखिए यहन कमान डग दिया यहां पर हो जाएगा साथ साथ प्लस वन बटा में दो वें पद्ध का मान हो जाएगा हुआ लोग आर्ट बता दोगत देंगे पहले कर लेतें है subscribe कामा तीन कामा चार कामा पांच कामा छे उसके बाद उसके बाद है आपका आठ क्या है आठ है उसके बाद नो यह देखे एक दो तीन चार चौथा पत कितना है पांच यानि एंसर क्या हो जाएगा पांच हो जाएगा तो डियर इस तरह आप लोग माधिकास रिलेटेड आप क किस्टन को हल कर सकते हैं तो लाइक करना सेयर करना मिलता हूं नियुक्त लिए जयाहिन बंदे महत्रम